हेलो गाइस, आज हम CBSE class 12th applied maths की वन शॉट रिवीजन सीरीज में Financial Mathematics का छोटा सा टॉपिक और आसान सा टॉपिक perpetuity डिस्कस करेंगे, क्योंकि perpetuity बहुत आसान है, बहुत आसान है और बहुत छोटा है और 100% एग्जाम में एक क्वेश्चन आना है। तो इसी VIDEO में हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। अगर हम बेसिक की बात करें तो इसका बेसिक भी बहुत आसान है। अगर आपको एक अंडरस्टैंडिंग बनानी है कि भैया what is perpetuity, तो वो काफी आसान है। सुनो मेरी बात, आपको equal amount, equal amount very very important है, equal amount, either equal amount आप पे करें या फिर रिसीव करें फ्यूचर में, फ्यूचर में इक्वल अमाउंट पे किया जाए या रिसीव किया जाए in definite period of time के लिए। टाइम पीरियड फिक्स नहीं है, 5 साल भी हो सकता है, 10 साल भी हो सकता है, 15 साल भी हो सकता है, 20 साल भी हो सकता है, 100 साल भी हो सकता है, 200 साल भी हो सकता है, फिक्स नहीं है, बस इतना ध्यान रखना है। In definite period of time के लिए अगर कोई इक्वल अमाउंट पे किया जाए या रिसीव किया जाए, उसके एडिशन को, उसके टोटल एडिशन को हम कहते हैं perpetuity. इसको अब आप यहाँ पे ध्यान से समझना, ठीक है। हमने आपको बताया इक्वल अमाउंट, तो इक्वल अमाउंट आप मान लो आर है, ठीक है, इक्वल अमाउंट are है, तो ये आर अमाउंट पहले साल पे किया गया, दूसरे साल पे किया गया, तीसरे साल पे किया गया, चौथे साल पे किया गया, पांचवें साल पे किया गया, कहानी चलती गई, चलती गई, चलती गई, चलती गई, क्योंकि हमने आपको बोला in definite period of time है। तो ये जो अमाउंट आप पे करेंगे या फिर रिसीव करेंगे, फ्यूचर में करेंगे, फ्यूचर में करेंगे ना, फ्यूचर में होगा ये। तो इन सभी अमाउंट के एडिशन, ठीक है, इन सभी अमाउंट के एडिशन को अगर आप आज की डेट पर लेकर आते हो, ये क्या है, फ्यूचर है, फ्यूचर अभी आपको मिला नहीं है, मिलने वाला है, आगे टाइम में मिलेगा। तो अगर आप इन फ्यूचर को आज के प्रेजेंट में कन्वर्ट करते हो तो उसको कहते हैं perpetuity. क्या कहते हैं मेरे दोस्तों, perpetuity कहते हैं। तो आपको क्वेश्चन में present value of perpetuity determine करना होता है, ठीक है, present value of perpetuity determine करना होता है। नाउ आप अब समझ गए हैं perpetuity क्या है। ये जो equal amount of money receive होने वाली है या पे की जाने वाली है in definite number of period of time के लिए, तो वो perpetuity है। तो इन सब के एडिशन को आज की डेट पर लेकर आ रहे हैं तो वो प्रेजेंट वैल्यू है। तो आपको क्वेश्चन में यही फाइंड करना होता है, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ perpetuity. होगा कैसे, अब देखो यहाँ पे दो सीन है। जो पेमेंट है आइदर आप मंथ के एंड पे करोगे या मंथ के बिगिनिंग पे करोगे। फॉर एग्जाम्पल आपको जनवरी में पेमेंट देनी है, ठीक है, जनवरी में पेमेंट देनी है, तो जनवरी की स्टार्टिंग में दोगे, फर्स्ट ऑफ जनवरी को दोगे, या फिर जनवरी के एंड पे दोगे, थर्टी फर्स्ट जनवरी को दोगे। तो at the beginning of the month, at the end of the month, समझ गए बात को, स्टार्टिंग में या एंडिंग में। तो इसी तरह प्रेजेंट वैल्यू ऑफ perpetuity कौन सा, एट द एंड वाला, ठीक है, एट द एंड वाला या फिर एट द बिगिनिंग वाला, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है मेरे भाई। एट द बिगिनिंग वाला है या फिर एट द एंड वाला है। एट द एंड वाला मंथ के एंड पे, स्टार्टिंग वाला मंथ के स्टार्टिंग पे। तो एट द बिगिनिंग और एट द एंड। अगर एट द एंड वाला है तो perpetuity P is equal to में आर बाय आई हो जाएगा, और बिगिनिंग वाला है तो present value perpetuity R plus में आर बाय आई हो जाएगा। सिंपल सी कहानी है, दो फॉर्मूला आपको याद रखने हैं। एट द एंड है आर बाय आई, बिगिनिंग है R plus R by I, end है आर बाय आई, बिगिनिंग है R plus R by I, beginning है R plus R by I, end है R by I. Formula ready हो गया, फॉर्मूला याद हो गया। क्वेश्चन आपको दिखाता हूँ, फटाफट फटाफट सोल्व हो जाएंगे। Now important यहाँ पे आई क्या है, तो आई है स्मॉल आर अपॉन में एन। स्मॉल आर क्या है, रेट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है भैया, क्या है ये, रेट ऑफ इंटरेस्ट है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट को एन से डिवाइड करेंगे। अब एन क्या है, तो एन है number of calculation period. Calculation period इस टॉपिक के अंदर माना जाएगा कि आप एक साल में कितनी बार पेमेंट कर रहे हैं, एक साल में कितना पेमेंट कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल इसको समझो, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। साल में कितनी पेमेंट हो रही है इसको समझना पड़ेगा। देखो अगर आपने एक स्कीम चूज कर रखी है जिसके अंदर आपको मंथली पेमेंट देनी है, ठीक है, क्या करना है जी, आपको मंथली पेमेंट देना है। तो आप ये बताओ अगर मंथ में पेमेंट दे रहे हो तो साल में कितनी बार पेमेंट दोगे? मंथली, क्वेश्चन मंथली के ऊपर है, मंथली पेमेंट हो रही है तो साल में कितनी पेमेंट होगी? तो आप कहोगे सर ईयरली में, अगर साल की बात करें तो ईयरली में टोटल बारह पेमेंट होगी, तो एन का वैल्यू बारह रहेगा, ठीक है। ये जो एन है क्या रहेगा, बारह रहेगा। ऐसा भी हो सकता है कि आप सेमी एनुअली पेमेंट करें, ठीक है, आप सेमी एनुअली पेमेंट करें। सेमी एनुअली का मतलब आप सिक्स मंथ में पेमेंट करें। तो अगर आप सिक्स मंथ में एक पेमेंट कर रहे हो तो साल में कितनी पेमेंट करोगे बताओ? छह महीने में एक पेमेंट, तो साल में बारह महीने में कितनी पेमेंट? आप कहेंगे सर दो पेमेंट। भाई दो पेमेंट तो वहां पे एन का वैल्यू टू रहेगा, ठीक है। अगर आप क्वार्टरली पे कर रहे हैं, ठीक है, क्वार्टरली पे कर रहे हैं, हर तीन तीन महीने के गैप पे पेमेंट दे रहे हैं, ठीक है भाई, हर तीन तीन महीने के गैप पे पेमेंट दे रहे हैं, तो तीन महीने में पहली पेमेंट, फिर अगले तीन महीने में दूसरी पेमेंट, फिर और तीन महीने में तीसरी पेमेंट, फिर और तीन महीने में चौथी पेमेंट, तो पूरे साल में कितनी पेमेंट? चार पेमेंट, ठीक है, साल में कितनी पेमेंट? चार पेमेंट। तो इस तरीके से एन का वैल्यू रहेगा। अगर क्वार्टरली होगा, थ्री मंथ होगा तो एन वैल्यू चार होगा, अगर सेमी एनुअली होगा, सिक्स मंथ होगा, एन वैल्यू टू रहेगा, मंथली होगा तो एन वैल्यू ट्वेल्व रहेगा। सिंपल सी बात है, ठीक है। क्वेश्चन स्टार्ट करें, आप समझ गए एन क्या है।
आर क्या है, रेट ऑफ इंटरेस्ट, और पी क्या है, प्रेजेंट वैल्यू। कैपिटल आर क्या है, इक्वल अमाउंट, जो अमाउंट पे किया जाएगा या फिर आपको रिसीव होगा। तो आइए फटाफट अब क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर आपको एक डाउट आ रहा होगा यार, एक very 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 important doubt आ रहा होगा कि सर अगर हम ईयरली पेमेंट दे रहे हैं तो क्या करेंगे? मेरे भाई अगर साल में एक बार पेमेंट दे रहे हो तो एन का वैल्यू वन रहेगा, ठीक है भाई। एन का वैल्यू कितना रहेगा, वन रहेगा। साल में कितनी पेमेंट करी, एक ही पेमेंट करी, तो एन वैल्यू वन रहेगा। सिंपल सी बात है, ठीक है भाई, ओके। तो ये डायग्राम आपको समझ आ गया होगा, मंथली, सेमी एनुअली, क्वार्टरली और ईयरली, ठीक है। अब मैं क्वेश्चन आपको दिखाता हूं और फटाफट तेजी में क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। देखो भाई पहला क्वेश्चन आ चुका है, कहते हैं present value of sequence of payment बताओ। यानी सीक्वेंस ऑफ पेमेंट जो मैंने बताई थी आर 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 आर, तो उन आर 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 का प्रेजेंट वैल्यू बताओ जिसके अंदर एट्टी रुपीज पे किए जाएंगे, एट the end किए जाएंगे। एट्टी रुपीज पे किए जाएंगे, एट the end किए जाएंगे, तो अस्सी रुपये की पेमेंट हो रही है। इसका मतलब इस वाले फर्स्ट क्वेश्चन में जो रेगुलर पेमेंट है, जो कैपिटल आर वैल्यू है वो एट्टी है। आप कहेंगे सर सिर्फ अस्सी रुपीज होने दो ना यार, आपको क्या फर्क पड़ता है, क्वेश्चन को समझने की कोशिश करो यार आप। अस्सी रुपये की पेमेंट हो रही है, ठीक है, तो कैपिटल आर वैल्यू एट्टी है, एट the end हो रही है। मेरे दोस्तों एट the end का फॉर्मूला क्या है, R plus R by I या आर बाय आई? आप कहेंगे सर आर बाय आई है, you will say R by I है। तो present value P is equal to में कैपिटल आर अपॉन में आई। अब ये आई क्या है, तो आई है स्मॉल आर अपॉन में एन। तो अभी देख लेते हैं आर और एन क्या बनेगा। Small R rate of interest देखो फोर परसेंट दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है मेरे दोस्तों, फोर परसेंट दिया हुआ है, तो four percent divide by what is the value of N. तो देखो क्वेश्चन, क्वेश्चन की कैलकुलेशन पीरियड क्या है, कितनी टाइम में पेमेंट हो रही है, at the end of six month, छह महीने में पहली पेमेंट होगी। अगर छह महीने में पहली पेमेंट होगी तो एक साल में कितनी पेमेंट होगी मेरे दोस्तों, दो पेमेंट होगी। कितनी पेमेंट होगी, एक साल में दो पेमेंट होगी, तो एन वैल्यू टू है। छोटा सी बातें आपको ध्यान रखनी है, कैपिटल आर एटी है, इंटरेस्ट वैल्यू क्वेश्चन फोर परसेंट बोल रहा है, लेकिन हमें इसको कन्वर्ट करना है। एक साल में दो पेमेंट है तो डिवाइड बाय टू करेंगे, फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, आंसर हमारा आ जाएगा, ठीक है। इसको पहले सॉल्व कर लो, यहाँ पे बनेगा ये टू परसेंट और टू परसेंट का मतलब है जीरो पॉइंट में जीरो टू। तो यहाँ पे आप नोट करोगे भैया एट जीरो एट्टी के डिनोमिनेटर में जीरो पॉइंट में जीरो टू, यानी कि आप लिख सकते हैं एट्टी मल्टीप्लाई बाय वन हंड्रेड, ये पॉइंट रिमूव करा वन हंड्रेड अपॉन में टू, टू पे एट्टी कैंसिल करा फोर्टी हो गया, यानी कि फोर थाउजेंड आंसर आ गया, ठीक है। यह आपका फर्स्ट क्वेश्चन सोल्व हो गया, फोर थाउजेंड is correct answer, ठीक है। अरे समझ रहे हो ना मेरी बात को, चलिए सेकंड करते हैं। देखो भाई डरना नहीं है बिल्कुल भी, घबराना नहीं है बिल्कुल भी, क्वेश्चन को पढ़ना है। Find the present value of an annuity. Sir annuity कहाँ से आ गया, आने दो यार, कुछ भी आने दो।
आप क्वेश्चन को रीड करो आगे। Find the present value of annuity of 18 rupees made at the end of each quarter. At the end है, ये वाला फॉर्मूला लगेगा। ईच क्वार्टर है, तीन महीने में पहली पेमेंट होगी और कंटिन्यू फॉरएवर है, in definite number of time के लिए है, तो ये perpetuity में काउंट हो जाएगा। तो perpetuity में काउंट हो जाएगा। तो सेकंड क्वेश्चन में आप लिखेंगे कैपिटल आर क्या है, क्वेश्चन कह रहा है 1800 पेमेंट होनी है, ठीक है। आई वैल्यू क्या है, तो इंटरेस्ट चेक करो कितना है, what is interest, 5%, only 5%। तो स्मॉल are upon में एन करेंगे, यानी कि 5% को डिवाइड करेंगे। अब तीन महीने में एक पेमेंट होगी तो साल में कितनी पेमेंट होगी बताओ ना, साल में कितनी पेमेंट होगी? क्वार्टरली के हिसाब से चार पेमेंट होगी, तो 5% अपॉन में 4, ठीक है। 5% अपॉन 4 का मतलब कितना होता है ये, डिवाइड करें इसको, फोर वन ज़ा फोर, ठीक है, फोर वन ज़ा फोर, फिर आपका वन आ गया, फाइव में फोर माइनस करा वन आ गया, वन जीरो का मतलब है यहाँ पे टू आ जाएगा, फोर टू ज़ा एट और फाइव ज़ा टेन, तो वन पॉइंट में टू फाइव परसेंट, यानी कि आप लिखेंगे इसको जीरो पॉइंट में जीरो वन टू और फाइव, ठीक है, जीरो वन टू और फाइव। ओके भाई भाई समझ गए ना मेरी बात को, जीरो पॉइंट वन टू फाइव नहीं समझे क्या? अबे यार कमाल कर रहे हो तुम यार, कैसी बातें कर रहे हो। वन पॉइंट में टू फाइव है, इसका पॉइंट रिमूव करेंगे तो वन के बाद में दो जीरो आएगी, पॉइंट रिमूव करेंगे दो जीरो आएगी, और ये परसेंटेज को रिमूव करेंगे दो जीरो और आएगी, तो टोटल फोर डिजिट के बाद पॉइंट लगाना है, तो ये फोर डिजिट के बाद पॉइंट लगा दिया मैंने, ठीक है। तो इसको हटा देते हैं, वो है answer zero point zero one two five. Okay, अब इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे present value P equal to में एट the end है तो capital R by I, capital R है 1800, इसको हम डिवाइड करेंगे आई से, यानी कि जीरो पॉइंट में जीरो वन टू फाइव से, ठीक है। ये बन जाएगा आपका 1800, 1800 इंटू में वन के बाद एक दो तीन चार जीरो, ठीक है भाई, एक दो तीन चार जीरो, और इसके डिनोमिनेटर में, इसके डिनोमिनेटर में कितना आएगा, वन टू फाइव आएगा, ठीक है। ये पॉइंट रिमूव करा तो ऊपर चार जीरो और वन टू फाइव, इसे आप सॉल्व करेंगे आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। वेरी वेरी सिंपल है, इसको सॉल्व करना है आंसर आ जाएगा। तो हम एक काम करते हैं, 25 पे कट कर देते हैं। 25 इंटू पाँच होता है 125 और 25 इंटू चार होता है 100, ठीक है। ये 100 हट गया, जीरो दो रह गई। अब ये 5 है और 400 है, तो 5 पे इसको काट दो, यहाँ पे 8 हो जाएगा, फाइव एट जा फोर्टी और एक जीरो, एटीन को 8 से मल्टीप्लाई कर लो तो आपका 144 हो जाएगा, एक दो तीन जीरो, यानी कि ये आंसर आ गया, ठीक है। ये वाला करेक्ट आंसर आ गया वन लाख फोर्टी फोर थाउजेंड। अगर मैंने कैलकुलेशन कहीं पे मिस्टेक करी है तो हम उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते हैं, आप अपने आप से कैलकुलेशन करेक्ट कर लेंगे। कमेंट सेक्शन में बस बता देना कि सर यहाँ पे ये मिस्टेक है, सो that बाकी बच्चे भी अपने आप से वो मिस्टेक सही कर लें। लेकिन हम अब सही नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमने तो रिकॉर्ड करा, रिकॉर्ड में यही आंसर आ गया one lakh forty four thousand, mistake है तो आप बता दो। हम अभी बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री पे, ठीक है, थर्ड नंबर क्वेश्चन में बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री पे। देखो क्वेश्चन थ्री आ चुका है, कहते हैं if cash equivalent of a perpetuity of three hundred payable at the end of each quarter, यानी कि यही वाला सीन हो गया, एट the end भी है और क्वार्टर भी है तो सेम इसी तरीके से हो गया, इज ट्वेंटी फोर थाउजेंड। अब आप इसको ध्यान से समझो, ऐसी perpetuity जिसके अंदर तीन सौ पे किए जाने हैं उसका टोटल अमाउंट चौबीस हजार है। मेरे दोस्तों ऐसी perpetuity जहां पे तीन सौ पे किए जाएंगे हर तीन महीने के अंत पे, इसकी टोटल वैल्यू जो है वो चौबीस हजार है। तो जरा बताइए रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है? सर रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी कि ये आर बताना है आपको, ठीक है, you need to find R. तो आप यहाँ पे लिखेंगे प्रेजेंट वैल्यू perpetuity आपको दे रखी है चौबीस हजार, ठीक है, प्रेजेंट वैल्यू perpetuity चौबीस हजार जिसके अंदर आप पे करेंगे ओनली तीन सौ रुपीज, लेकिन जो आई वैल्यू है उसको चेंज करना पड़ेगा, क्वार्टरली है तो आर को डिवाइड कर देंगे क्वार्टरली के हिसाब से फोर से, आर वैल्यू को डिवाइड करेंगे फोर पे, तीन महीने की पहली पेमेंट तो एक साल में चार पेमेंट, तो एन वैल्यू फोर है। तो दोबारा से perpetuity P is equal to चौबीस हजार, ठीक है, प्रेजेंट वैल्यू perpetuity का फॉर्मूला are upon में आई is equal to में चौबीस हजार ही रहेगा। आपको आई वैल्यू पता लगानी है तो I is equal to में present, sorry capital R upon में चौबीस हजार, ठीक है, ये वाला हमने यहाँ कर दिया, इसको नीचे कर दिया। आई का फॉर्मूला है स्मॉल are upon में फोर is equal to में कैपिटल आर है three hundred divide by twenty four thousand, ये double zero double zero cancel, ये होगा थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, जीरो का जीरो, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, जीरो का जीरो, यानी कि जो आर का वैल्यू है ये वन अपॉन ट्वेंटी है। कितना है मेरे दोस्तों, वन अपॉन ट्वेंटी है। लेकिन वन अपॉन ट्वेंटी क्या होता है, ये तो फ्रैक्शन है, हमें तो परसेंटेज चाहिए, तो मल्टीप्लाई हंड्रेड कर देंगे, ठीक है। तो capital R is equal to two पे ये जीरो कट हो गया और टू पे टेन कट हो गया, फाइव आंसर आ गया। तो आर का आंसर जो है वो फाइव परसेंट है, ठीक है मेरे दोस्तों। आर कितना है, फाइव परसेंट है। क्वेश्चन नंबर थ्री भी हमारा फिनिश होता है। और आप लोगों को मालूम है ये जितने भी क्वेश्चन हम कर रहे हैं दो दो नंबर में आएंगे, टू मार्क्स का क्वेश्चन सेक्शन बी में आपको देखने को मिलेगा इस टॉपिक से, ठीक है। तो आप एक बार इसको भी देख लो, फिर हम करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। देखो भाई क्वेश्चन फोर आ चुका है, कहते हैं find the present value of perpetuity जिसके अंदर सात सौ अस्सी पे किए जाएंगे, सात सौ अस्सी पे किए जाएंगे, तो कैपिटल आर दिया हुआ है।
कैपिटल आर दिया हुआ है 780, ठीक है। आई वैल्यू चेक कर लेते हैं, स्मॉल are को एन से डिवाइड करेंगे तो स्मॉल आर चेक करो कितना है, परसेंट वैल्यू कितना दिया हुआ है, 6% दिया हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे लिख दो 6%, ठीक है। 6% को डिवाइड करेंगे, चेक करो कैसे पेमेंट होनी है, चेक करो कैसे पेमेंट होनी है। देखो पहली लाइन रीड करो, 780 payable at the beginning of each year, साल के स्टार्टिंग में पेमेंट देनी है भाई, साल के स्टार्टिंग में पेमेंट देनी है, तो स्टार्टिंग में देनी है तो P is equal to में आर प्लस में आर बाई I apply होगा। देखो यार perpetuity टॉपिक आसान है, लेकिन क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। अगर आप इस क्वेश्चन में ये वाले फॉर्मूला यूज करोगे गलत होगा, इस वाले में ये वाला फॉर्मूला यूज करोगे गलत होगा, देखते ही क्वेश्चन कट जाएगा। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे और एकदम ध्यान से फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। इसमें लिखा हुआ है साल की स्टार्टिंग में पेमेंट होनी है, तो R plus R by I. अब यहाँ पे आई कैलकुलेट कर लो, साल में एक ही पेमेंट होनी है, एनुअल का क्वेश्चन है तो एन वैल्यू 1 है, और अगर एन वैल्यू 1 है यानी कि सिंपल 0.06 हो जाएगा। तो P is equal to में आर है 780, 780 में ऐड करेंगे 780 डिवाइड बाय 0 पॉइंट में 06, फिर यहाँ पे 780 सेम, इसमें एडिंग करा 780 मल्टीप्लाई करा 100 डिवाइड करा 6 से, तो 6 वन जा 6, इसे कट करेंगे 6 वन जा 6, 6 थ्री जा 18, 0 का 0, तो टोटल 13,000 हो गया ये, ठीक है। 13,000 में ऐड करेंगे 780, कुल मिलाकर के 13,780 आंसर हो गया। कितना सिंपल क्वेश्चन है मेरे दोस्तों ये। इसके बाद देखो भाई फिफ्थ क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने, फटाफट तेजी में आप रीड कर लो क्या कहता है, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन, तो present value of perpetual income of X rupees at the end of 6 month is 36,000। देखो क्वेश्चन को टोटे टोटे करके समझा करो। एक परपेचुअल इनकम है जिसमें टोटल वैल्यू 36,000 वैल्यू है, मतलब टोटल ऐड करा 36,000 है, जिसमें एक्स रुपीस पे किए जाएंगे at the end of 6 month. हर 6 महीने के अंत पे पहली पेमेंट होगी और एक्स रुपीस की पेमेंट होगी, तो कुल मिलाकर के जो टोटल अमाउंट बनेगा, प्रेजेंट वैल्यू जो बनेगा वो 36,000 बनेगा। तो आप यहाँ पे नोट करेंगे प्रेजेंट वैल्यू दिया हुआ है, प्रेजेंट वैल्यू 36,000 है, या और जो आर पेमेंट होनी है वो एक्स रुपीज है। आई वैल्यू पता कर लेते हैं, ठीक है, आई वैल्यू पता कर लेते हैं। रेट ऑफ इंटरेस्ट 6% दिया हुआ है, 6% दिया हुआ है, 6% को डिवाइड करेंगे हर 6 महीने की पहली पेमेंट, तो साल में कितनी पेमेंट, 2 पेमेंट, तो इसको 2 से डिवाइड कर देंगे, आंसर बन जाएगा 3%। 3% का मतलब 0 पॉइंट में 03 हो जाएगा, ठीक है। फिर present value P is equal to में 36,000 हमें दे रखा है, फॉर्मूला है आर अपॉन में I is equal to में 36,000। क्वेश्चन की डिमांड है आर बताइए, तो आर is equal to में 36,000 को मल्टीप्लाई कर देंगे आई से। आर क्वेश्चन कहता है एक्स रुपीज है, 36,000 को सेम रहने देंगे, मल्टीप्लाई करेंगे आई यानी कि 0 पॉइंट में 03।
ठीक है, 36 को 3 से करेंगे तो 108 होगा, लेकिन ये पॉइंट हटाएंगे तो यहाँ पे दो जीरो इसको कट कर देगी तो एक जीरो और आएगा, यानी कि एक हजार अस्सी रुपये की पेमेंट होनी है। भाई एक हजार अस्सी रुपये की पेमेंट होनी है। क्वेश्चन हमने सोल्व कर लिया है। तो कुल मिलाकर के ये पांच क्वेश्चन जो आप देख पा रहे हैं, इन्हीं में से कोई एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में दो नंबर में आपको देखने को मिलेगा। बस कंडीशन ये है कि थोड़ा अमाउंट चेंज हो जाएगा। भाई सीबीएसई अब अस्सी रुपये थोड़ी लिख के देगी, ठीक है ना, ये अमाउंट चेंज हो जाएगा, बाकी सब सेम रहेगा। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन बताओ क्या आप ये क्वेश्चन कर पाएंगे। At the beginning R plus R by I, at the end R by I, conversion करना होगा। ईयरली है तो एन वैल्यू वन है, क्वार्टरली है एन वैल्यू फोर है, सेमी एनुअली है हर छः महीने की पहली पेमेंट है, एन वैल्यू टू है। इस तरीके से कन्वर्ट कर लेना। तो यहाँ पर आपका perpetuity कंप्लीट होता है। लेकिन एक मिनट रुको मेरे दोस्तों, एक बार ये वाला क्वेश्चन आप रीड करो, इस क्वेश्चन को आप एक बार रीड करो और मुझे बताओ क्या ये perpetuity का क्वेश्चन है। रीड करो एक बार। इफ यू नीड, अगर आपको बीस हजार रुपए चाहिए, किस लिए चाहिए? डॉटर की एजुकेशन के लिए चाहिए, तो how must, how much must you set aside, आप क्वार्टरली बेसिस पे कितना सम अलग से रखेंगे, सेविंग करके चलेंगे दस सालों तक। कितने सालों तक? दस सालों तक। देखो लिखा, साफ लिखा हुआ है दस सालों तक, तो ये इनडेफिनेट पीरियड ऑफ टाइम तो है नहीं। भाई आप मुझे बताओ, सोच के बताओ, क्या ये इनडेफिनेट पीरियड ऑफ टाइम है? अगर है तो perpetuity है, अगर नहीं है तो perpetuity नहीं है। लेकिन इसने साफ साफ बोला कि भैया दस सालों तक, टेन ईयर्स, दस सालों तक, यानी कि ये perpetuity नहीं है। तो perpetuity के अंदर इनडेफिनेट पीरियड ऑफ टाइम होना चाहिए, कंटिन्यू फॉरएवर होना चाहिए। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे, कंफ्यूज नहीं होंगे। ठीक है गाइस, तो ये वाला टॉपिक कौन सा है वो हम डिस्कस करेंगे अगली VIDEO में। perpetuity यहाँ पे कंप्लीट होता है। साथ में ही हम आपको multiple choice question applied mathematics के, one shot revision applied mathematics की पहले के चैप्टर्स की भी हो चुकी हैं। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो भाई उनको भी देखना ना भूलें। कंप्लीट प्रिपरेशन आपको 2023 के एग्जाम की करवाई जा रही है। आज हमने आपको perpetuity कंप्लीट करवा दिया, कल एक नया टॉपिक पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही, मुलाकात करते हैं अगली VIDEO में।